नमस्का दोस्तों स्वागत है आप सभी का वीके वी न्यूज में और मैं हूँ निलेश फरकाडे एक स्पेशल प्रोड़ाम लेकर मैं आप तक आया हूँ दोस्तों बाते कई होती हैं इतिहास लिखे जाते हैं मगर इतिहास में अमर होने वाले अक्सर वो लोग होते हैं जो बहुत ही कामयाब होते हैं एक ऐसा ही किस्सा आपके साथ शेयर करने के लिए मैं आया हूँ करीब 23 साल पहले भारत ने कारगी लिद्ध में पाकिस्तान पर जीत हासिल की थी कारगी लिद्ध की यादे आज भी लोगों के मन में ताजा है साथ ही एक और चहरा सभी के आखों के सामने आता है और वो है एक आर्मी अफसर का मुस्कुराता हुआ चहरा जिसने टीवी कैमेरे पर कहा था ये दिल मांगे मोर ये थे कैप्टन विक्रम बत्रा जो आज ही के दिन यानि के साथ जुलाई को कारगी लिद्ध में शहिद होए थे लेकिन शहिद होने से पहले उन्होंने कुछ ऐसा किया जिससे कारगी लिद्ध में भारत की जित तय हो गई थी कैप्टन विक्रम बत्रा भारतिय सेना के सबसे चर्चित नायकों में से एक है जो युवा पेड़ी के लिए एक प्रेड़ना का स्त्रोथ है कैप्टन बत्रा युद्ध के मैदान में एक ऐसी बहादूरी का परीचर देते थे जिसके बाद उनकी शहादत के चर्चे आज भी सभी की जुबान पर है उन्हें मर्णो पराग सरोच्च सैन्य पुरुसकार परमवीर चक्र से सन्मानित किया गया 9 सितंबर 1974 को हिमाचल प्रदेश के खूबसूरत हिल स्टेशन पालंपूर में विक्रम बत्रा का जन्म हुआ था कैप्टन बत्रा पढ़ाई में काफी अच्छे थे और बहतरीन स्पोर्ट्समैन भी थे आएक बात आपको यहापने में बताना चाहूँगा कि कैप्टन विक्रम बत्रा को उत्तर भारत का सबसे बहतर NCC कैड़ेट भी चुना गया था साथ ही वो कराटे में ग्रीन बेल्ट होल्डर और नैशनल लेवल के टेबल टेनिस खिलाडी भी थे कैप्टन विक्रम बत्रा देशभक थे और हमेशा देश की सेवा के लिए सेना में जाना चाहते थे यही वज़े थी कि विक्रम बत्रा को मर्चंट नेवी में सेलेक्शन होने के बावजूर उन्होंने भारतिय सेना में जाना पसंद किया मीडिया रूप्पोर्ट्स की उदर माने तो कैप्टम विक्रम बत्रा ने सेना में जाने से पहले अपनी मा से कहा था कि जीवन में पैसा सब कुछ नहीं होता, मुझे जीवन में कुछ बड़ा करना है, अपने देश के लिए कुछ महान काम करना है कारगिल युद्ध के दोरान कैप्टम विक्रम बत्रा ने इन शब्दों को जिया और कुछ ऐसा कर गए जो आज मिसाल बन गया है कमबाइन डिफेंस सर्वीस यानि के CDS का एक्जाम क्लियर कर विक्रम बत्रा साल 1996 में भारतिय सेना में शामिल हुए तीन साल बाद ही उनके जीवन का सबसे बड़ा मोगा आ गया और वो था कारगिल युद्ध जिस वक्ट कारगिल की लडाई शुरू हुई उस वक्ट कैप्टन विक्रम बत्रा छुट्टियों पर अपने घर गए हुए थे एक दिन जब वो अपने दोस्तों के साथ बैट कर कॉफी पी रहे थे तो उसी दोरान दोस्तों ने उन्हें लडाई के दोरान सावधान रहने के लिए कहा सला अधी दोस्त थे इस पर विक्रम बत्रा ने उनसे कहा था या तो मैं तिरंगा लहरा कराऊंगा या फिर तिरंगे में लिपट कराऊंगा मगर यारो वापस जरूर आऊंगा 1 जून 1999 को कैप्टन विक्रम बत्रा ने फिर से ड्यूटी जॉइन कर ली और उन्हें लडाई के मोर्चे पर कारगिल में पोस्टिंग दी गई लडाई के दोरान 19 जून 1999 को कैप्टन विक्रम बत्रा और उनके साथ अन्य जवानुने 0.5140 पर कबजा किया इस लडाई में कैप्टन विक्रम बत्रा के रणनीतिक कौशल का शांदार नमूना पेश किया गया और दुश्मन को उन्होंने धूल चटा दी खास बात ये थी कि इस लडाई में कैप्टन विक्रम बत्रा की टीम में कोई भी जवान किसी भी तरियस्टिके से घायल नहीं हुआ इस जीत ने इलाके में भारत की स्थिती को मजबूत कर दिया था इस दोरान एक इंटर्यू में कैप्टन विक्रम बत्रा ने देश के लिए कुछ और करने की इच्छा जाहिर करते हुए कहा था कि ये दिल मांगे मोर बढ़ी हुई दाड़ी और विश्वास से चमकता कैप्टन विक्रम बत्रा का वो चहरा आज ही लोगों के जहन में ताजा है 0.5140 पर भारतिय सेना के कबजे के बाद पाकिस्तानी गन के साथ कैप्टन विक्रम बत्रा की मुस्कुराती हुई तस्वीर मीडिया में च्छा गई इसके 9 दिन बाद ही कैप्टन विक्रम बत्रा और उनकी टीम को एक और टास्क दिया गया और उन्हें 17,000 फीट की उचाई पर स्थिल 0.4875 पर कबजा करने की जिम्मेदारी सोपी गई ये ओप्रेशन बेहत मुश्किल था बरफिली चोटियों और 80 डिगरी की उचाई पर चड़ना और वहाँ दुश्मन से लड़ना बेहत मुश्किल काम था लेकिन भारतिय सेना के वीर जवानों ने सारी चुनवत योग को पार पाते हुए पाकिस्तानी ठिकानों पर हमला बोल दिया साथ जुलाई किरार कैप्टन विक्रम बत्रा और उनकी टीम के अन्य जवानों की पाकिस्तानी सैनिकों के साथ भैंकर लड़ाई हुई क्याप्टन विक्रम बत्रा के साथ उनके साथी और भारतिय सेना के एक और हिरो क्याप्टन अनुज नईयर भी साथ थे भारतिय सैनिक बहादूरी से लड़ते हुए दुश्मन के बंकरों को क्लियर करते जा रहे थे तभी एक जुनियर अफसर बं धमाके से घायल हो गया साथी को घायल दे क्याप्टन विक्रम बत्रा ने उन्हें बचाने के लिए बंकर से बाहर निकलना पड़ा इस दौरान एक साथी ने उन्हें रोखनी की भी पोशिश की लेकिन क्याप्टन बत्रा ने कहा कि तू बाल बच्चेदार है हट जा पीछे इतना कहकर क्याप्टन बत्रा साथी को बचाने के लिए बंकर से बाहर आ गए इस दौरान उन्होंने दुश्मन के कई बंकर तबाह कर दिये और दुश्मनों को निस्तनाबूत कर दिया लेकिन जब वो घायल सैनिक के पास पहुचे और उसे उठानी के लिए नीचे जुके तभी एक गोली उनके सीने में आकर लग दी भारतिय सेना का ये वीर जर सैनिक वीर गति को प्राप्थ हो गया कैप्टन विक्रम बत्रा की बहादुरी के कायल पाकिस्तानी भी थे जिस तरह उनके नेत्रुतों में भारतिय सेना ने 0.5140 पर कबजा किया था उसके बाद से पाकिस्तानी खेमे में भी कैप्टन बत्रा के चर्चे होने लगे थे जब कैप्टन विक्रम बत्रा और उनकी टीम 0.4875 पर कबजे के लिए चोटी पर चढ़ाई कर रही थी तभी एक पाकिस्तानी सैनिक ने कैप्टन बत्रा के रेडियो को इंटरसेप्ट करती लिया और एक चुनोती देटी हुए कहा था कि शेर्शा उपर मत आना वरना मुश्किल में पड़ जाओगे हाला कि जब लड़ाई हुई तो कैप्टन विक्रम बत्रा ने दुश्मनों को नाको चने चबवा दिये बदा दे एक मैंतों बुड़ बात ये है यहाँ पर के कैप्टन विक्रम बत्रा का कोड नेम शेर्शा था सुबह तक भारतिय सेना ने 0.4875 पर कबजा कर लिया था लेकिन इस दौरान भारतिय सेना के सबसे महान सैनिकों में से एक कैप्टन विक्रम बत्रा और कैप्टन अनुज नईयर शहीद हो गए थे कैप्टन अनुज नईयर को मर्णो परांग महावीर चक्र से सम्मानिक किया गया आज 0.4875 को विक्रम बत्रा टॉप के नाम से जाना जाता है कैप्टन बत्रा का जन्मस्तान आज उनके नाम से पहचाना जाता है शहर के मुख्य चौराये पर कैप्टन बत्रा की प्रतिमा लगाई हुई है समय समय पर ऐसे लोग पैदा होते रहते हैं जिनके आगे नायक जैसे शब भी छोटे बढ़ जाते हैं क्याप्टम बत्रा भी ऐसे ही लोगों में शामिल थे जिनका नाम और देश के लिए की गई उनकी सेवा कई पिडियों तक प्रेणा देते रहेगी नमस्कार